अरे जिग्नेश, तुझे प्रोफेशनल screenshot पता है?
प्रोफेशनल screenshot ये क्या होता है? मुझे तो सिर्फ विंडोज़ प्लस प्रिंट स्क्रीन पता है।
अरे क्या यार, प्रोफेशनल screenshot वो screenshot होता है जिसके अंदर हम लोग कमेंट कर सकते हैं, साथ में कुछ चीज़ें अगर कॉन्फिडेंशियल है तो उसे हम ब्लर कर सकते हैं और साथ ही में कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी तो हाईलाइट कर सकते हैं। ऐसे ढेर सारी चीज़ें एक ही screenshot में हम कर सकते हैं। तुझे दिखाऊं कैसे करना है?
हाँ दिखाइए।
ये ले।
अरे सर तो प्रोफेशनल screenshot के बारे में बताने वाले थे, कहाँ गायब हो गए?
दोस्तों मैं कहीं नहीं गया हूँ, बस स्टूडियो के अंदर आया हूँ आपको ये बताने के लिए कि भाई प्रोफेशनल screenshot होते कैसे। पहले मैं दिखाता हूँ, फिर ये screenshot हम कौन से सॉफ्टवेयर की मदद से ले सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी। तो यहाँ पे देखिए screenshot में आपको दिखाई दे रहा है वीडियो और ऑडियो इंपोर्ट करो, पहला पॉइंट है, दूसरा पॉइंट यहाँ पे दिया है, तीसरा पॉइंट मैंने यहाँ पे दिया है, चौथा पॉइंट यहाँ पे, पांचवा पॉइंट यहाँ पे। इस तरह के जो पॉइंट्स है वो आप ऐड कर सकते हैं। इस तरह आप टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, एनोटेशन ऐड कर सकते हैं। दूसरा ये screenshot में देखिए, ये मेरा व्हाट्सअप का screenshot है, तो मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें ब्लर रखी है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये मैसेज को मैंने हाईलाइट किया है और यहाँ पे स्टिक को, है ना, ये मैसेज रीड किया है, इसे इस पर्टिकुलर पोर्शन को मैंने जूम किया है, इस डेट को भी मैंने जूम किया है। मतलब कुछ चीज़ें यहाँ पे जूम की है screenshot के अंदर और ये बहुत ही ईजिली होता है। यहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं, बस उस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करेंगे तो फटाफट हो जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा, डोंट वरी। साथ में आपको कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी, जैसे यहाँ पे कुछ चीज़ें हाईलाइट मैंने की है और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं नीचे मैंने जूम किया है, राइट। तो ये भी आप screenshot के अंदर कर सकते हैं या किसी के फेस को आप इस तरह से पिक्सेलेट करना चाहते हो तो पिक्सेलेट भी कर सकते हैं। तो ऐसे ढेर सारी चीज़ें उस screenshot सॉफ्टवेयर की मदद से होगा और वो सॉफ्टवेयर बिल्कुल फ्री है। तो आज की वीडियो में मैं उसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो जानने के लिए कि भाई प्रोफेशनल screenshot कैसे हम लेंगे और कैसे हम शेयर करेंगे लोगों के साथ, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो आइए दोस्तों, इंट्रो पार्ट में जिस screenshot सॉफ्टवेयर की मैंने बात की उसका नाम है Sharex और इसे डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए आपको विजिट करना होगा गेट Sharex डॉट कॉम। जैसे आप इसे विजिट करोगे कुछ इस तरह का पेज आपके सामने आएगा और इसमें आपको ये डाउनलोड बटन मिल जाएगा। यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। इसके बाद करना क्या है, डाउनलोड इंस्टॉल होने के बाद जैसे आप इसे स्टार्ट करोगे, जैसे मेरे पास ऑलरेडी ये डाउनलोड और इंस्टॉल है तो मैं इसे स्टार्ट कर देता हूँ। स्टार्ट करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, राइट। इसमें लेफ्ट साइड में बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। फिलहाल हम screenshot से रिलेटेड ऑप्शन सीखने वाले हैं और उसके लिए क्या-क्या शॉर्टकट कीज़ है ये देखिए। screenshot लेने के लिए आपको कंट्रोल प्लस प्रिंट स्क्रीन आप प्रेस करते ही कैप्चर रीजन का ऑप्शन मिलता है और ढेर सारे और भी शॉर्टकट्स यहाँ पे उन्होंने मेंशन किए, तो आप इन शॉर्टकट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको कैप्चर ऑप्शन की मदद से कैसे screenshot लेते हैं ये बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है फुल स्क्रीन, नीचे विंडो, मॉनिटर, रीजन, अलग अलग ऑप्शन है। फुल स्क्रीन का मतलब है पूरा का पूरा स्क्रीन का यहाँ पे screenshot आएगा। उसके बाद आ रहा है विंडो। विंडो में यहाँ पे आपके पास जितने भी विंडो ओपन है, जितने भी ये देखिए ब्राउज़र ओपन है मेरा क्रोम ब्राउज़र या फिर एक्सेल फाइल ओपन है, तो इन सभी का screenshot आप यहाँ पे ले सकते हैं डायरेक्टली। मॉनिटर ऑप्शन दिया है, मॉनिटर मतलब फुल स्क्रीन आ जाएगा, रीजन मतलब स्पेसिफिक रीजन का screenshot आ जाएगा।
अब यहाँ पे रीजन तो मैंने रखा है, लेकिन लास्ट में मैंने रखा है screenshot डिले टू सेकेंड्स। यहाँ पे आप नो डिले भी रख सकते हैं, थ्री सेकेंड्स भी रख सकते हैं। तो मैंने थोड़ा टू सेकेंड्स रखा है, जैसे मैं रीजन पे क्लिक करूँगा तो दो सेकेंड्स के बाद वो screenshot का जो विंडो है वो आ जाएगा, screenshot लेने के लिए जो विंडो आता है। तो मैं रीजन लेता हूँ, सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिलेगा मुझे, राइट। तो रीजन लेके पहले दिखाता हूँ। रीजन जैसे लेता हूँ, ये screenshot एप्लीकेशन मिनिमाइज हो जाएगा और इसके पीछे क्या चालू था, ये वेबसाइट चालू था जो कि मैंने अभी आपको दिखाया। तो ये वेबसाइट का screenshot लेने के लिए यहाँ पे आ चुका है। एक पर्टिकुलर रीजन आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो रीजन सिलेक्ट करने के लिए वैसे इन्होंने ऑप्शंस दिए आपके पास। रेक्टेंगल ऊपर देखिए, राइट, रेक्टेंगल है, इलिप्स है और फ्री हैंड है। तो यहाँ पे ये जो बार दिखाई दे रहे हैं ना ऊपर, ये स्टैंडर्ड बार या फिर एक आ, क्या बोल सकते हैं इसको, पैनल। तो ये पैनल के अंदर ढेर सारे और भी ऑप्शंस है कि भाई screenshot लेते समय या screenshot लेने के पहले आपको इसमें कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी है तो आप यहाँ से करो और उसके बाद आप रेक्टेंगल या फिर इलिप्स या फिर रीजन जो भी है जैसा सिलेक्शन चाहिए वैसा आप screenshot ले सकते हैं। तो पहले मैं इन तीनों का यूज़ दिखा देता हूँ फटाफट। आप रेक्टेंगल screenshot लेना चाहते हैं, क्लिक कीजिए, इसे सिलेक्ट कीजिए, ये देखिए इतना ही सिलेक्ट करना चाहता हूँ मैं, ये रेक्टेंगल screenshot आ चुका है, ये देखिए, राइट। अब मैं सर्कल में screenshot लेना चाहता हूँ तो मैं कैप्चर में जाऊंगा, रीजन में जाऊंगा या फिर शॉर्टकट की मैं प्रेस कर सकता हूँ, जो भी है कंट्रोल प्रिंट स्क्रीन। ओके, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ इलिप्स, इलिप्स सेकेंड वाला, राइट। थोड़ा सा जूम भी कर लेता हूँ। सेकेंड ऑप्शन इलिप्स रीजन, तो मैंने क्लिक किया और मैं ऐसे सिलेक्ट करूँगा तो इलिप्स आएगा, लेकिन मैं अगर शिफ्ट बटन प्रेस करूँगा तो ये सर्कल बन जाएगा, शिफ्ट, राइट। तो मुझे जितना रीजन चाहिए वो मैं इस तरह से सर्कल में चाहता हूँ, ये देखिए इंटरेस्टिंग है सर्कल वाला screenshot. और तीसरा ऑप्शन यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे रीजन में जाइए और तीसरा फ्री फॉर्म है या फ्री हैंड बोल सकते हैं हम उसे, ये देखिए फ्री हैंड रीजन, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है कि आप जैसे माउस को घुमाओगे वैसे वो सिलेक्ट कर लेगा। तो चलो मैं माउस को ऐसे घुमाता हूँ और Sharex को लेता हूँ, राइट। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए इतना ही screenshot आ रहा है। इंटरेस्टिंग है ना, ऐसे screenshot आपने पहले नहीं देखा होगा। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरी वेबसाइट की लिंक दी है जहाँ पे ढेर सारे कंप्यूटर कोर्सेज आपको घर बैठे बैठे सीखने मिलेंगे। जी हाँ, I S O certified courses घर बैठे बैठे बहुत ही कम फीस में सीखने मिलेंगे। Check out the link in the description. फिलहाल टॉपिक की तरफ जाते हैं। अब इतना ही नहीं है, मैंने आपको बताया कि रीजन में, यहाँ पे रीजन में हम वापस आते हैं, ओके। अब जब रीजन में आप लेते हो तो अब एक मिनट, रीजन में आते हो या फिर मैं डायरेक्टली एक काम करता हूँ, रीजन से मैं ले लेता हूँ, नहीं विंडो में से लेता हूँ। विंडो में से मैं ये लेता हूँ, चलो एक ब्राउज़र मैंने ओपन रखा है, ओके। यहाँ पे मेरी एक वेबसाइट विजिट करके रखी, ये लेता हूँ मैं, राइट। तो यहाँ पे आपको screenshot डायरेक्टली मिल जाएगा, क्योंकि आपने स्पेशल रीजन लिया ना, तो यहाँ पे डायरेक्ट screenshot आपको मिल जाएगा। ये रहा, इस तरह से screenshot आ चुका है। अब इस screenshot में मैंने कुछ चीज़ें हाईलाइट भी नहीं की, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि कैप्चर में जाने के बाद आप जब रीजन में जाते हो, सपोज मैं रीजन यहाँ पे लेता हूँ, ये मिनिमाइज होगा, हो गया। अब ये पीछे वेबसाइट ओपन हो रहा है मेरा, राइट। अब इसमें मैं कुछ चीज़ें हाईलाइट करने के लिए ऑप्शंस मिल रहे हैं मुझे, जैसे ये ऑप्शंस ऊपर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वहाँ पे तो screenshot आ चुका, हाईलाइट भी नहीं कर पाया, तो हम उसको एडिट भी कर सकते हैं। फिलहाल इनमें से कुछ ऑप्शंस मुझे screenshot लेते समय यूज़ करना है तो मैं कर सकता हूँ, दिखाता हूँ। सपोज मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे ये तो सिलेक्ट का ऑप्शन है, मुझे रेक्टेंगल सिलेक्ट करना है। ओके, तो मैंने रेक्टेंगल लिया और इन ऑप्शंस को मैंने हाईलाइट किया इस तरह से, राइट, रेक्टेंगल लेके। या फिर मैं सर्कल लेता हूँ और सर्कल लेके ये वाला जो है ना इसे हाईलाइट करना चाहता हूँ। ये सर्कल में शिफ्ट बटन प्रेस करूँगा, अगर मैं शिफ्ट नहीं प्रेस करूँगा तो ये एलिप्स बन जाएगा। तो ये देखिए, तो ऐसी कुछ चीज़ें यहाँ पे आप डायरेक्टली screenshot लेते समय हाईलाइट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपको एरो दिखाई दे रहा है, इस एरो को लेके मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ ऑनलाइन कोर्सेज को हाईलाइट। ओके, इस तरह से। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डायरेक्ट मिल रही है और यही ऑप्शंस आप screenshot लेने के बाद भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा चलो, मुझे इसका screenshot लेना है, अभी ये पूरा हो गया। अब मैं रेक्टेंगल वाले पे क्लिक करूँगा, ये पूरा सिलेक्ट हो चुका है और एक बार क्लिक कर दूंगा। ये देखिए, अब ये जो screenshot आया है ना, इसमें सारी चीज़ें ऐड करके आया है जो हमने ऐड की थी, जैसे यहाँ पे एरो वगैरह ऐड किया था, राइट। लेकिन मैं स्किप करता हूँ अभी, लेकिन इसके पहले जो मैंने screenshot लिया था उसमें नहीं आ रहा है। तो उसमें ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट, ये देखिए, मतलब screenshot लेने के बाद भी अगर आपको उसमें टेक्स्ट ऐड करना है या फिर चीज़ें ब्लर करनी है तो आप ये एडिट इमेज इस्तेमाल कर सकते हैं, एडिट इमेज ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ऊपर वही पैनल आपको दिखाई दे रहा है, राइट। इस पैनल में आप वो सारी चीज़ें कर सकते हैं जो कि screenshot लेते समय आ रहे थे। तो अभी यहाँ पे रेक्टेंगल सेलेक्ट करना है तो रेक्टेंगल लीजिए। सपोज मैंने ऑनलाइन कोर्सेज को सिलेक्ट कर लिया, या फिर मुझे सर्कल वाला चाहिए, जैसे मैंने सर्कल को इस, इस बार सपोज मैंने सर्कल को यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, राइट, इस तरह से, और इसे ऐसा रख दिया, राइट। तो इस तरह से आप सर्कल रख सकते हैं। नहीं चाहिए तो इसे, इसे डिलीट करना है मुझे तो डायरेक्ट डिलीट हो सकता है, या फिर इस रेक्टेंगल को अभी डिलीट करना है तो ये वाला टूल लेना है, select and move. Select and move tool पे क्लिक करके आप रेक्टेंगल पे क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं, इस पे क्लिक करके इसे डिलीट कर सकते हैं, ऐसा याद रखिए। उसके बाद आपको फ्री हैंड सिलेक्शन चाहिए तो फ्री हैंड ड्रॉ करना है तो फ्री हैंड कुछ ऐसा ड्रॉ कर सकते हैं। अंडू कर दिया मैंने, कंट्रोल जेड से आप अंडू भी कर सकते हैं। यहाँ पे एरो भी मैंने आपको दिखाया था। यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं विदाउट बैकग्राउंड एंड ऑल। यहाँ पे टेक्स्ट विद बैकग्राउंड ऐड होगा। अगर आपको खाली टेक्स्ट ऐड करना है कहीं पे तो इधर क्लिक करो, इधर क्लिक करो और यहाँ पे नाम लिखो न्यू वेबसाइट, ऐसा कुछ मैं नाम लिखना चाहता हूँ। ये हमारी नई वेबसाइट है, लॉन्चिंग सून दोस्तों, जैसे लॉन्च होगा मैं अनाउंस करूँगा, don't worry, we are working on it, right. अभी हमारा काम चल रहा है इस पर। तो ये जो है न्यू वेबसाइट मैंने यहाँ पे लिख दिया और ये टेक्स्ट यहाँ पे ऐड कर दिया। ओके, उसके साथ मुझे इस तरह का टेक्स्ट चाहिए जिसमें मैं कुछ पॉइंट भी दिखा सकूं। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्पीच एंड बलून। तो स्पीच एंड बलून पे मैं क्लिक करूंगा और मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, पहले लिखूंगा Click here to get offer, click here, इतना ही लिख देता हूँ, click here, right, click here रख देता हूँ और ये मैं यहाँ पे रख देता हूँ और इसे मैं इस तरह से रख देता हूँ, राइट, क्लिक here. तो ऐसे पॉइंट्स आप ऐड कर सकते हो। और इसका बैकग्राउंड बदलना है तो यहाँ पे जाइए, फिल कलर का बैकग्राउंड आपको लगता है कि यार मुझे थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर इसका अलग रखना है, so you can go and select it, right. यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए भी आ रहा है फिल कलर, ठीक है। उसके बाद क्या ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पे स्टेप्स लिखने के लिए आ रहा है। पहला स्टेप्स क्या होगा, पहला स्टेप्स है, सपोज आपको पहला स्टेप्स क्लिक करना होगा साइन अप पे, आप रजिस्टर करेंगे, फिर उसके बाद दूसरा स्टेप्स रहेगा लॉगिन करोगे, उसके बाद ऑनलाइन कोर्सेज में आप आओगे, ये तीसरा स्टेप्स रहेगा, और चौथा स्टेप्स रहेगा आ, आपको परचेस करना है जो भी है, ओके, उस तरह से ये चौथा स्टेप्स मैं यहाँ पे रख देता हूँ फिलहाल एग्जांपल के लिए। तो ऐसे स्टेप्स आप ऐड करते जा सकते हो screenshot के अंदर, जो कि किसी को एक्सप्लेन करना है कि भाई ये स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो, और इस स्टेप में टेक्स्ट भी ऐड करना है तो यहाँ से आप टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, स्पीच एंड बलून इसके साथ टेक्स्ट भी दे सकते हैं। उसके अलावा ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन मुझे लगा है, ये है मैग्नीफाई। ओके, मैग्नीफाई मतलब screenshot में कुछ चीज़ें बहुत छोटी दिख रही है, उसे आपको थोड़ा सा बड़ा दिखाना है, तो ये देखिए मुझे एक्सेल का लोगो बड़ा दिखाना था, ये देखिए, राइट। सो आप इस तरह से इसे बड़ा कर सकते हैं, या ऑफर को बड़ा दिखाना है, या व्हाट्सअप का ये आइकॉन बड़ा दिखाना है, ये देखिए ना, उस पर आप रखोगे, या फिर यहाँ पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है ये बड़ा रखना है, वो आपके ऊपर है कैसे रखना है, राइट। मैं डिलीट करता हूँ इसे और दोबारा दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं इस तरह से इसे ड्रॉ कर रहा हूँ, ओके, इस तरह से ड्रॉ करो और यहाँ पे रख दो। तो ये जूमिंग ऑप्शन है, मैग्नीफायर है, राइट, यहाँ पे दिया है। और इसका सेटिंग भी है, मतलब मैग्नीफाई कितना रखना है वो आप सेटिंग में जाकर यहाँ पे ढेर सारी सेटिंग्स कर सकते हैं screenshot से रिलेटेड। मैग्नीफायर का पिक्सल कितना होना चाहिए वगैरह वगैरह यहाँ पे दिया है, तो आप वो भी कर सकते हैं, ज़्यादा जूमिंग करना है तो। उसके बाद इमेज फाइल, यानी आप यहाँ पे अपना लोगो ऐड कर सकते हैं। ऑलरेडी लोगो है हमारा ऐड, लेकिन आप इमेज फाइल में क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करो, पहले यहाँ पे क्लिक करो, सपोज यहाँ पे लोगो ऐड करना है तो यहाँ पे मेरा पहले से लोगो पड़ा है तो मैं इसे ऐड कर देता हूँ। ये बहुत बड़ा लोगो है तो इसकी साइज़ भी आप यहाँ पे कम कर सकते हैं, लेकिन शिफ्ट बटन प्रेस करके करो। अगर आप शिफ्ट नहीं प्रेस करोगे तो ये ऐसा कुछ हो जाएगा। होल्ड डाउन शिफ्ट प्रोपोर्शनली कम करने के लिए शिफ्ट की ज़रूरत है। ओके, तो ये मैंने यहाँ पे डाल दिया। इस तरह से आप इसे यहाँ पे रख सकते हैं, राइट। ओके, आइडिया दिया मैंने, लोगो भी ऐड कर सकते हैं। इमेज स्क्रीन, ये भी इंटरेस्टिंग है। इमेज स्क्रीन पे क्लिक करो, आपको लगता है कि यार इसमें से कोई पार्ट है जो मुझे डुप्लीकेट चाहिए, जैसे मुझे ये लोगो बाहर से लेना पड़ा लेकिन यही लोगो का मुझे रिपीट चाहिए, तो मैं इस लोगो को सिलेक्ट करूँगा, लोगो को मैंने सिलेक्ट किया और मैं ड्रैग करूँगा, उसी का कॉपी आ जाएगा। और इस लोगो को मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ और शिफ्ट बटन प्रेस करके कम करना चाहता हूँ। तो आप ऐसी चीज़ें यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे कोई फोटोशॉप सॉफ्टवेयर की आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है बेसिक चीज़ों के लिए। ओके, तो ये फटाफट हो जाता है, बेसिक भी नहीं, इसमें एक और ऑप्शन मैं आपको बताऊँगा, इंटरेस्टिंग है जो आगे है और थोड़ा सा एडवांस भी है वो। ओके, उसके बाद है स्टिकर। स्टिकर पे क्लिक करो, आपको लगता है कोई स्टिकर ऐड करना है तो यहाँ पे कोई है ना स्टिकर ऐड करो, इमोजी ऐड करना है कर दो। ये सपोज आपको कोई, ओके ये वाला, तो ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, कोई भी ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करें, ओके, तो इसे उठा के आपको अलग रखना है तो सिलेक्शन टूल ले लो, इस पर क्लिक करो, कहाँ पे रखना है, इस पर क्लिक करो, कहाँ पे रखना है, ये और यहाँ पे, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, लव करो। ओके <laughs> ओके दैट्स इट. यहाँ पे आगे कर्सर का ऑप्शन है, ये भी देखिए, फटाफट सारे ऑप्शंस बता रहा हूँ। क्लिक कीजिए, यहाँ पे क्लिक कीजिए, कर्सर पॉइंट्स आ रहे हैं, वाओ। आगे ऑप्शन है स्मार्ट इरेजर, ये इंटरेस्टिंग है। स्मार्ट इरेजर क्या करता है, इरेज करता है स्मार्टली। जैसे यहाँ पे जो लोगो है वो हटाना है, यहाँ पे ऑलरेडी लोगो दिया मैंने तो यहाँ से हटाना है, तो मैं इसे इसके ऊपर ड्रैग करूँगा। देखिए स्मार्ट इरेजर क्या काम कर रहा है, समझ में आ रहा है क्या काम कर रहा है। बेसिकली वो यहाँ पे व्हाइट कलर डिटेक्ट कर रहा है इसके बाजू में और उसको इरेज कर रहा है डायरेक्टली। इसे भी मुझे इरेज करना है, ये जो है मुझे नहीं दिखाना है। ओके, इसको आप इस तरह से रख सकते हैं। तो स्मार्ट इरेजर काम की चीज़ है, नहीं चाहिए तो इसे डिलीट कर लो, ये रखो, और इसे भी आप क्लिक करके डिलीट कर सकते हो। स्मार्ट इरेजर ज़रूर यूज़ कीजिए, काम की चीज़ है। बहुत सारी जगह पे आपको screenshot पे कुछ चीज़ें गायब करनी तो गायब कर सकते हैं दोस्तों। ब्लर, आपको कोई कॉन्फिडेंशियल चीज़ नहीं दिखानी है, ओके, तो आप उसे ब्लर कर सकते हैं। जैसे आपका कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह screenshot में दिखाई दे रहा है, तो फिलहाल मेरे केस में कोई नहीं है कॉन्फिडेंशियल चीज़, लेकिन इसे हम ब्लर कर देते हैं। दिखाता हूँ मैं ब्लर कैसे होगा। ये देखिए पूरा का पूरा गायब होगा। ब्लर की इंटेंसिटी आप सेट कर सकते हैं सेटिंग में जाके, यहाँ पे इंटेंसिटी में भी मिलती है कितनी रखनी है। और यहाँ पे पिक्सलेट भी है, ये दिखाई दे रहा ऑप्शन, मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। पिक्सलेट पे क्या होता है कि किसी का चेहरा आपको पिक्सलेट करना है, जैसे ये किसी का फेस है, राइट, ओके, वो आपको ब्लर की तरह ही रहता है, पिक्सलेट दिखाई देगा, जैसे रहता है ना, आप न्यूज़ में देखे होंगे बहुत सारे चेहरे ब्लर रखते हैं, ओके, तो वैसे ही यहाँ पे हाईलाइट, हाईलाइट ऑप्शन है, आपको कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी है, जैसे मुझे ये डायलॉग हाईलाइट करना है, ओहो यू कैन सी वो देर. आप कलर भी चेंज कर सकते हैं हाईलाइट का, येलो की जगह कुछ और रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे भी हाईलाइट करना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं इसे भी हाईलाइट करना चाहता हूँ। जिन जिन चीज़ों को आप हाईलाइट करना चाहते हैं वो हाईलाइट आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद क्रॉप कर सकते हैं, क्रॉपिंग मतलब सेम ही है, screenshot को छोटा कर देना है। और यहाँ पे आपको कुछ और ऑप्शंस मिल रहे हैं, जैसे कि ये जो चीज़ें आपने की उसमें से कुछ चीज़ें डिलीट करनी है, राइट, कुछ एडिट ऑप्शन मिल रहा है, अंडू करनी है, आगे पीछे भेजनी है, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। एंड यहाँ पे इमेज से रिलेटेड, इमेज नया इंसर्ट करना है वगैरह वगैरह। तो ये ढेर सारे ऑप्शंस जो आपको मिल रहे हैं ये screenshot एप्लीकेशन के अंदर मिल रही है। ये हमारा screenshot एडिट करके कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे सेव बटन आपको मिल रहा है, यहाँ से आप सेव करेंगे। अच्छा, ये पूरे के पूरे screenshot कहाँ पे सेव होंगे जो मैंने अभी लिए या फिर जितने भी एडिट किए, तो यहाँ से मैंने क्लोज किया, यहाँ पे तो है, लेकिन मैं दिखाता हूँ कहाँ पे सेव होंगे। ये देखिए, ये screenshot सेव होंगे दिस पीसी के अंदर। आपके डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में Sharex नाम का एक फोल्डर रहेगा, उसमें screenshot और उसमें मंथ वाइज फोल्डर मिलेगा, जो कि अभी हमने जो screenshot लिए ना, ये दिखाई दे रहे हैं, ये सारे के सारे screenshot आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसे मैंने पहले भी ये screenshot लिया था, राइट, ये आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कुछ चीज़ें हाईलाइट की है। हाँ, बेसिकली ये है हमारा लर्न मोर शॉर्ट्स का एक चैनल जिसमें लगभग एक लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं और बहुत सारे लोगों ने ये शॉर्ट्स Videos देखना पसंद किए, तो आप भी पसंद करो। और यूट्यूब ने भी इसे टॉप पे रखा है। ये देखिए creator on the rise. YouTube के एक्सप्लोर ऑप्शन में जब आप जाओगे तो यहाँ पे आपको ये चैनल मिलेगा, या फिर आप यूट्यूब पे डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं लर्न मोर शॉर्ट्स। यूट्यूब ने इस वीक के लिए ट्रेंडिंग में रखा है इस चैनल को दोस्तों, ओके, तो आप भी शॉर्ट देखना पसंद करते हो तो ज़रूर देखिए इसे। फिलहाल मैं दिखाता हूँ आगे का screenshot. ये रहा हमारा अभी का screenshot जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें की थी, और ये बाकी का screenshot. तो ये screenshot एप्लीकेशन <laughs> ज़रूर यूज़ कीजिए दोस्तों। एक काम की चीज़ मैंने आपको बताई जो कि मुझे लगा कि यार जो डेली ऑफिस में काम करते हैं उनके लिए ये प्रोफेशनल screenshot सॉफ्टवेयर बहुत ज़रूरी हो सकता है। और ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे और भी है, इससे आप एक्सप्लोर कीजिए खुद से कि भाई इससे क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या नहीं कर सकते। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। सो, कैसे लगा दोस्तों ये प्रोफेशनल screenshot का सॉफ्टवेयर? और ये सॉफ्टवेयर बिल्कुल फ्री है, Sharex सॉफ्टवेयर डाउनलोड कीजिए, इस्तेमाल कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूले, सब्सक्राइब भी करके जाइएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन यानी अगले मंडे पाँच बजे जब मैं वीडियो डालूंगा, हर सोमवार को पाँच बजे वीडियो आता है, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Bye bye.